आप सभी ने मटर पनीर की सब्ज़ी तो बहुत खाई होगी दोस्तों, लेकिन आज जैसे मैंने जिस तरीके से बनाई है ना, आप भी हैरान रह जाएँगे। शायद आपने भी इस तरीके की मटर पनीर की सब्ज़ी कभी भी नहीं खाई होगी। तो देख लेते हैं ये बढ़िया सी मटर पनीर की अलग तरीके की सब्ज़ी।
आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने channel Renu the kitchen channel पे। तो अगर दोस्तों आप सभी को मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं ये रेसिपी।
तो स्टार्ट करते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पे ले लिए हैं पचास ग्राम काजू हैं और चार हरी मिर्ची हैं, तीन लाल टमाटर हैं, अदरक है और यहाँ पे मैंने आधा किलो पनीर ले ली है, आधा किलो ही मैंने मटर ली है। तो यहाँ मटर मैंने पहले बॉईल कर ली थी, ये फ्रोज़न मटर है। तो ये देखिए, ये बॉईल करके रखी है मैंने मटर और ठंडी हो चुकी है। अब चलिए कढ़ाई रखते हैं, कढ़ाई में तेल डालते हैं। तेल जब गर्म हो जाएगा तब इसमें मैं डालूँगी तेज पत्ते, तो और फिर इसमें मैं डालूँगी आधी चम्मच जीरा। जीरा डालने के बाद इसमें डाल दूँगी आधी चम्मच दालचीनी पाउडर। मेरे घर पे पाउडर है इसलिए मैंने पाउडर डाला है, अगर आपके साबुत हो तो आप खड़ी भी डाल सकते हैं। आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक से डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे इसमें और आधी चम्मच इसमें मैं डालूँगी हल्दी। और इन मसालों को मैं मिक्स कर लूँगी, अच्छे से मिला लूँगी। गैस की फ्लेम को कम रखेंगे इस वक्त, क्यों मसाले हमारे जले नहीं। फिर इसके बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी, ज़्यादा नहीं, हल्का सा बस। इससे क्या होगा, हमारा मसाला अच्छे से भुन जाएगा और तेल छोड़ देगा। तो ये देखिए, जैसे ही हमने पानी डाला, मसाला ने तेल छोड़ दिया है और अच्छे से मसाला भुन चुका है। अब हम डालेंगे प्यूरी, जो मैंने टमाटर, काजू, हरी मिर्ची, अदरक लिया था, उसको ग्राइंड कर लिया था। इन चीज़ सभी चीज़ों को मैंने ग्राइंड करके इसमें डाल दिया है इस प्यूरी को। और जो हमने ग्राइंडर में लगा हुआ है उसमें भी थोड़ा सा पानी डाल के धो के इसको इसमें डाल देंगे। और इस प्यूरी को डालने के बाद हम अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों, आज मैं कुछ अलग तरीके से मटर पनीर की सब्ज़ी बना रही हूँ और इसमें हाँ विदाउट लहसुन प्याज के बना रही हूँ। जैसे कि अब हमारे आ रहे हैं त्यौहार आ रहे हैं तो हम भोग लगाते हैं भगवान को। अब ढक के इसको हम पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। तो यहाँ पे मैंने पनीर ले ली है, इसके आधे देखिए इस तरीके के पीस काट लिए हैं। आधा किलो पनीर है, मैंने बता दी थी आपको पहले ही। और ये मसाला भुन रहा है। मसाले भुनते समय हम इसमें डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और फिर एक चम्मच इसमें मैं ऐड कर रही हूँ मिलाई। तो यहाँ पे सभी के घर में मिलाई रहती है। इस मिलाई से हमारे मटर पनीर में जो टेस्ट आने वाला है ना, बहुत ही मज़ेदार लगेगी। तो मैं आपको बता रही थी, इसमें मैं विदाउट लहसुन प्याज बना रही हूँ कि त्यौहार आ रहे हैं तो भोग लगाने के लिए हम विदाउट लहसुन प्याज की सब्ज़ी बनाते हैं। अगर आप खाना चाहते हैं, खाते हैं तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, उससे बहुत भी बढ़िया सब्ज़ी बनेगी। लेकिन मैं विदाउट लहसुन प्याज के बना रही हूँ, उसके बिना भी बहुत ही टेस्टी बनेगी सब्ज़ी। अब ये मसाला भुनते भुनते इसमें मैं डाल रही हूँ कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को मैंने हल्का सा क्रश कर लिया था और फिर इसको मसाले में डाल देंगे और बढ़िया तरीके से भून लेंगे। अब मसाले को थोड़ी देर और भूनूँगी जब तक कि ये तेल नहीं छोड़ देता तो ढक देते हैं और मसाले को बढ़िया सा पकने देते हैं। तो यहाँ देखिए अभी मसाला हमारा पका नहीं है और थोड़ी देर इसको पकाएँगे जब तक कि ये तेल नहीं छोड़ देता। तो चलिए इसको चला लेते हैं और पाँच मिनट के लिए पकने देते हैं। तो ये देखिए मसाले ने तेल छोड़ दिया है, तेल ऊपर आ चुका है, मसाला अच्छे से पक चुका है। अब इसको हम अच्छे से चला लेंगे। तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा दोस्तों इस मटर पनीर की सब्ज़ी को। और फिर इसमें मैं अब डाल रही हूँ पनीर। तो यहाँ पनीर मैंने कुछ बचा ली थी, उसको मैं डाल रही हूँ किसके, किसनी की सहायता से किस लेंगे। इससे हमारी जो मटर पनीर की सब्ज़ी है टेस्ट और देखने में सभी में बहुत ही अच्छी लगेगी। इसलिए जो मैंने पनीर बचा लिया था आधा, उसको मैंने किसनी की सहायता से किस लिया है। किसने के बाद हम इसको अच्छे से बढ़िया तरीके से चला लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सारा पनीर किस लिया है और फिर इसको बढ़िया सा मिक्स कर लेंगे। अब आप इस सब्ज़ी को किसी के साथ भी, रोटी के साथ भी खाएँगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगेगी और बच्चे क्या बड़े भी मांग मांग के खाएँगे इस सब्ज़ी को। तो यहाँ पे अब मैं डाल रही हूँ मटर जो मैंने बॉईल करके रखी हुई थी। तो यहाँ मटर डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले को और ये मटर को अपने बढ़िया तरीके से। तो ये जब अपनी सब्ज़ी बनके रेडी होगी ना दोस्तों, आप भी सोचेंगे वाह क्या सब्ज़ी बनी है। तो आप भी आगे से मटर पनीर की सब्ज़ी कुछ इसी तरीके से बना के रेडी करेंगे। तो अब इसमें मैंने मट, जो पनीर थी उसको काट लिया था, उसको ऐड कर दिया है इसमें। और यहाँ पे अच्छे से इसको हम मिलाएँगे और इस वक्त गैस की फ्लेम को कम रखेंगे। अब इसको अच्छे से चला लेंगे जिससे हमारी पनीर मटर सब मसाले इसमें अच्छी तरीके से मिल जाएँगे। अब मैंने इसको अच्छे से चला लिया है, मिल गए हैं। तो पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पे इसको पकने देते हैं। और इसमें दोस्तों मैं बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करूँगी, आप भी देख लेना, इसमें मैं बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करूँगी। बिना पानी के आज मैं आप सभी के सामने मटर पनीर की ऐसी बेहतरीन सब्ज़ी लेके आई हूँ ना कि आप भी हैरान हो जाएँगे। तो यहाँ पे देखिए अब मैं डाल रही हूँ शक्कर एक चम्मच। तो यहाँ शक्कर ऑप्शनल है, आप चाहें तो ना डालें। इससे हमारे घर में थोड़ी मिठास मटर पनीर में अच्छी लगती है, इसलिए मैंने इसमें ऐड कर दी है। और फिर इसको अच्छे से मिला लेंगे, धीमी आंच रखेंगे और फिर अच्छे से चला लेंगे, पाँच मिनट और पका लेंगे। इससे क्या हो गया, हमारी सब्ज़ी अच्छे से मिल जाएगी, मसाले मिल जाएँगे। अब आधी चम्मच इसमें मैं गरम मसाला और ऐड कर देती हूँ। गरम मसाला डालने के बाद इसको दोबारा से हम अच्छे से चला लेंगे और गैस की फ्लेम को कम रखेंगे, इसलिए ये अच्छे से पक जाए हमारी सब्ज़ी। तो ये देखिए हमारी बढ़िया सी मटर पनीर की सब्ज़ी बनके रेडी हो गई है। है ना हमारी बहुत ही अलग तरीके की मटर पनीर की सब्ज़ी। अब आप इसको एंजॉय कीजिए, बनाइए अपने घर पे और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप सभी को ये रेसिपी कैसी लगी है।
तो चलिए गर्मा गर्म इसको अब हम सर्व करते हैं। तो देखिए देखने में कितनी बेहतरीन लग रही है हमारी ये सब्ज़ी। आप भी अपने घर पे बनाइए, त्यौहार आ रहे हैं, त्योहारों पे बनाइए, खिलाइए, मेहमानों को खिलाइए, तो आपकी भी तारीफ़ होगी दोस्तों। तो अगर आप सभी को मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा शेयर ज़रूर करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी है। और इसको आप पूड़ी के संग, पराठे के साथ, किसी के भी साथ इंजॉय कर सकते हैं। बाय बाय दोस्तों, फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। और कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों कि आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगी है। धन्यवाद।